डॉल्पाइट तेडी वियर में स्नाइपर पन स्कूल मज्यदों में टेरर नेटवर्ट हमस्तिक खरना शाजश हमस्तिक होवनाग साजश इडिखर नेश ग्डिवण विर्फड़ ठाल बान IDF के खिलाफ बोड़ा प्लान घासा में हमास का रियाप्शन देख इस्रैली सेना के होश उड़े हुए है इस्रैली सेना की बंबारी के बीच हमास ने घासा में जो व्यूर रचना की है बैनमिन नेतन याहू के पास उसका कोई तोड नहीं देख रहा इस्रैली सेना जिस ओर मूव कर रही है हमास ने उस रास्ते में बंब फिट कर दिया है ये सही है कि 19,000 फिलिस्तीनियों की मौत हुए लेकिन इस्रैली सेना की जीरो डेथ वार की स्ट्रैटजी के भी पर अच्चे उड़ गए है हमास के इस जबरदस्ट प्रतिक्रिया के वज़े से ही 27 अटूबर से यानि जब से इस्रैल ने घाजा में जमीनी हमले शुरू किये है 121 इस्रैली सेनिकों की मौत हो गई है ये आकड़ हमास ने नहीं बलकि इस्रैली सेना नहीं जारी किया है 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्टी में हमास ने ऐसी कौन सी तैयारी कर रखी है कि इस्रैली सेना घाजा पर अब तक कबजा पाने में असमर्थ रही है हमास ने ऐसी कौन सी हत्यार जुटा रखे हैं जिसका जवाब इस्रैली सेना के पास नहीं है हमास के लड़ाकों ने पूरे घाजा में फैली सुरंगों की रचना कैसे कर रखी है कि इस्रैली सेना उनमें घुसने से पहले ही मात खा रही है इन सारे सवालों का जवाब डीटेल में दिखाएंगे अभी हमास ने इस्रैली सेना के खिलाफ जो चक्रवियो रचा है उसे देखिए हमास नए नए तरीकों से आईडियाफ के जवानों पर हमले कर रहा है हमास के आतंक्यों ने गोड़ियों के अंदर बम भर कर उसमें रोने की आवाज निकालने वाले स्पीकर लगा दिये है उनकी कोशिश थी कि इस्रैली बंदुकों की दलाश कर रहे आईडियाफ के जवान उसे बच्चों के रोने की आवाज समझेंगे जैसे ही उनके पास आएंगे बंब के धमाके में मारे जाएंगे लेकिन हमास डाल डाल खेल रहा है तो इस्रैल पाद पाद इस्रैल इंटेलिजन्स यूनिट ने इस साजिश का पता लगा के अपने जवानों को अलर्ट कर दिया जिसके बाद डिस्पूजल स्क्वाइड में उन्हें निश्क्रे कर दिया इस्रैली सेना ने दाबा किया है कि हमास गुडियों और बच्चों के बैक पैक्स को जान बूच कर एक सुरंग शॉट के पास रखा था जो एक बड़े टरनल नेट्वर्क से जोड़ा हुआ था इस्रैली सेना ने उस्तिलाकी की तलाशी ली और खात लगा कर किये गए हमले के साथ साथ क्षित्र में हमास की खुफिया जानकारी और टैंक रोधी ठिकानों का भी परदाफाश किया IDF ने दाबा किया था कि हमास के आतंकियों ने टेडी बियर के अंदर स्नाइपर राइफल और बम छिपाय हुए थे इन टेडी बियर को लेकर आतंकी आम लोगों के बीच रहे थे इसके अलाबा घाजा के कई स्कूलों और मस्जिदों के नीचे टरनल नेटवर्क भी मिला है इसके जरी आतंकपादी सुरक्षित आबाजाही कर दे इतना ही नहीं हमास ने इस्रेली सेना के नजर से बचाने के लिए स्कूल में हथियारों का गोदाम बना रखा दे हमास के पास बिना शक इस्रेल वाला वेपन पावर नहीं है लेकिन हमास के पास हथियारों में घरे लू रोके अफग्रेड़ेट एक एक फोर्टी सेवन और सोवियत संग के दौर के मशीन गन के अलावा कई सस्ते नए और चोरी किये हुए हथियार है कई ऐसे एडवांज हथियार भी मिले हैं जिनकी सप्लाई इरान ने की तो कुछ ऐसे हैं जिनका निर्मान उत्तर कोरिया में किया गया ये जानना भी बेहत दिल्चस्प है कि हमास की पसंदीदार राइफल कौन सी है सोवियत दौर में निर्मेट 7.62 mm कैलिबर वाली AK-47 असॉल्ट राइफल हमास का सबसे पसंदीदा हथियार है आतंकी इसकी मदद से कई राउंड तक गोलियों की बौचार करते हैं इसके अलाबा SVT, Dragono, Groose Semi Automatic 7.62 mm कैलिबर स्नाइपर राइफल का इस्तिमाल हमास 20 किलोमेटर दूर से हमला करने के लिए कर रहा है हमास के ट्रक, भारी, मशीन, गन, M2, ब्राउनिंग, H, M, G, से लैसे हैं ये पैदल से न, हलके बखतरबंद, वानों और कम उड़ान वाले विमानों को आसानी से निशाना बना सकते हैं ये समझना बहुत जरूरी है हमास जैसे संगठनों के पास जो भी हतियार हैं वो या तो इरान से आए हैं या हमास ने स्मगलिंग से उसे मंगाया है या सूवियत दौर के हैं इन हतियारों से हमास इस्रेल को नुकसान तो पहुँचा रहा है 9 किलोवाला RPG-7 रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट लॉंचर हमास का फेवरिट है ये काफी सस्ता और उप्योग में आसान है सोवियत संग का बना ये हतियार कंधे पर रहता है और एक ट्यूब से रॉकेट दागता है ये रॉकेट आसानी से 200 से 700 मीटर की दोरी पर मौजूद टैंकों को आसानी से तबाह कर सकता है हमास को इजरेली सेना की ताकत का अंदाजा है इसलिए हमास ने 2014 से ही इजरेली हमले का ब्रतिकार करने की तैयारी शुरू कर दी थी जिन सुरंगों को नश्ट करने की बात हो रही है या नश्ट की जा रही है ये सुरंगे दुनिया के लिए आजूबा है सोचे जरा 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चौड़े घाजा पट्टी में जमीन के नीचे हमास में 500 किलोमेटर लंबी सुरंग खोद रखी है इन सुरंगों में हमास की जान बसती है। इनके हत्यार, इनके लड़ाके, इनके नेता, सारे सुरंगों में शरण पाते हैं। जहां तक सुरंगों के सफाय की बात है, तो इस्रेल ने बहुत सी सुरंगों को मठिया मेच कर दिया है। लेकिन अभी ऐसी कई सुरंगे हैं जहां अब भी इस्रेल की सेना नहीं पहुँच पाई है इन सुरंगों को नश्ट करने के लिए अब इस्रेली सेना इनके भीतर समंदर का पानी छोड़ रही है हमास का बचना मुश्किल लेने नामुम्किन है लंबे वक्त तक हमास के टिके रहने की कोई संभावना नहीं देख रही है इरान जिससे सबसे जादा हत्यार मिलने की हमास को उम्मीद थी उसने साथ छोड़ दिया है लहाजा हमास फंस गया है बाकि किसी भी अरब देश से उसे कोई मदद नहीं मिल रही जबकि इस्रेयल को अमेरिका से सीधे हत्यारों की सप्लाई हो रही है नतीजा जमीन पर देख रहा है इसरेयल की होर से ताबर तोड हवाई हमलों ने घाजा के कई शहरों को खंडैर में तब्दील कर दिया है अर्ण से जहरों कि नहीं पर दूड़ा जय कर दोड़ी बाद रहाँ कर दाए जाए अर्ण स्क्रण कर दोड़ा प्रू़ग कि अर्ण से ड्पोड़ा डाजा हमले में करीब 40 से जादा लोगों की मौत हो गई है सेंट्रल गाजा के एक शर्णार्थी शिवे पर हुए हवाई हमलों में करीब 33 लोगों की जान चली गई है इन में 14 महिनाएं और 4 बच्चे शामिल थे। रफाश शहर में हवाई हमलों में करीब 8 लोगों की मौत हो गई है। हर बीतते दिन के साथ इसरैल गाजा पर अपना नियंत्रण बना रहा है। खान योनुस में इस वक्त इसरैली सेना भीशन बंबारी कर रही है। खान योनुस इने घाजा के कई बड़े शहरों पर इसरैली सेना ने हमले तेज कर दिये हैं। इसरैल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को बहुत गोर से सुनी। क्योंकि जिन्हें युद विराम के उमीद देख रही है, उन्हें बहुत निराश होना पड़ेगा। बंदकों की मौत की हमास वाली धंकी का इसरैल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू के ओपर कोई असर नहीं देख रहा है। करें देख विराम के लिए प्रफ देख रहा है। इसरेयल पलस्तीम की जंग देखते देखते कई पीडियां गोजर गजर है, लेकिन दो हजार तैस में जिस तरीके से युद ज़ए है। उसमें तबाही की नई कहानी लिख दी है। इसरेयल इस इरादे के साथ मैदान में उत्रा है कि हमास के अंतिम आतंकी के जंदा रहने तक गोली चलाते रहना है। जबकि हमास इसकी कोशिश कर रहा है कि बीते सालों के दरब बंधकों के नाम पर वो युद विराम करवाएगा। संयुक्त राश्ट में आबाज उठाएगा और विश्व विरादरी से इसरेयल पर दबाव वनवाएगा कि वो हमास पर हमला नहीं करे। हमास की ये कोशिश आंशे क्रूप से रंग धील आ रही है। अमेरिका ने इसरेयल को दो टूक कहा है कि हमास के आतंकियों को मौत की नीद सुलाने के दौरान ये खयाल रखा जाए कि किसी आम फिलिस्तिनी की इसमें मौत ना हो। लेकिन युद में इसरेयल इस कदर उलजा हुआ है कि अपनों तक को पैचानने में इसरेयली सेना से बूल हो रही है। जो बाइडन का कहना है कि वो एक नई फिलिस्तिनी प्राधिकरण देखना चाहते हैं जिसे महमूत अबबास 2005 से चला रहे हैं। फिलिस्तिनी प्राधिकरण और फत्र के हजारों कार्यगरता मारे गए। इस हिंसा के बाद महमूत अबबास ने हमास के प्रमुक इसमाइल हानिया को पद से हटा दिया था। लेकिन हानिया ने इससे इंकार करते हुए फिलिस्तिनी प्राधिकरण से अपना रिष्टा तोड़ लिया था। गासा का क्या होगा ये तभी तै होगा जब युद्ध समाथ होगा या युद्ध विराम होगा और ये दोनों सूर्थें फिलहाल तो कम से कम नहीं देख रहे हैं। एक बात जो अब तक युद्ध के दोरान देखी गई वो ये कि अरब वर्ल्ड का कोई भी देशो हमास के साथ जमीन पर युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं है। ना ही खुल कर मदद देने के लिए राजी है। यमन के हूथी वे द्रोहियों के हम या लेबनान के हेजबुल्ला लड़ाकों के अटैप इसरेल को रोख पाने में समर्थ नहीं है। और इसरेल तब ही यो दविराम करेगा जब हमास के अंतिम आतंकी को मार कर वो खाजा पर कपजा कर ले।